हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो देखिए हम लोगों ने 3000 MCQs की सीरीज स्टार्ट कर रखी है उड़ीसा के फार्मासिस्ट एग्ज़ाम के लिए, जिसमें हम लोग जो डिप्लोमा का सिलेबस होता है उसके अकॉर्डिंग हमारे एग्ज़ाम के लिए प्रेपरेशंस कर रहे हैं। तो देखिए उड़ीसा के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही, साथ साथ में आपके और भी जो भी गवर्नमेंट फार्मासिस्ट के एग्ज़ाम्स होते हैं, स्टेट लेवल का एग्ज़ाम है या फिर सेंट्रल लेवल का फार्मासिस्ट का एग्ज़ाम है, जैसे आपकी दिल्ली में भी वैकेंसी आई हुई है, झारखंड में फार्मासिस्ट की वैकेंसी है, और भी आपकी बहुत सी जितने भी जो गवर्नमेंट फार्मासिस्ट के एग्ज़ाम्स होते रहते हैं। तो ये सीरीज़ देखिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि ऑल ओवर इंडिया हमारा कॉमन सिलेबस होता है ना, डिप्लोमा का सिलेबस जो होता है, तो इन सभी एग्जाम्स में यही सिलेबस फॉलो होता है। तो इस सीरीज़ में हम लोग ओवरऑल अपना सिलेबस कवर करने वाले हैं। ओके, सारे सब्जेक्ट के आपको एमसीक्यूज टॉपिक वाइज मिलने वाले हैं। बहुत सा हमने सिलेबस कवर कर भी लिया है। ओके, तो देखिए आप लोगों के जितने भी एग्जाम्स हैं, जैसे अभी जैसे डिप्लोमा का जो एग्जिट एग्जामिनेशन है उसके लिए भी आप लोग इस सीरीज़ को फॉलो कर सकते हैं। ओके, तो मैंने इसकी सेपरेट प्लेलिस्ट बनाई हुई है, तो आप उसको फॉलो कर सकते हैं। और जो है अभी इसको स्टार्ट करते हैं। ओके, देखिए, और स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोज़ होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिल सके। देखिए क्वेश्चन है हमारा, atropine block the following neurotransmitter. Atropine कौन से न्यूरोट्रांसमीटर को ब्लॉक करेगा, है ना? तो देखिए डोपामिन है, एपिनेफ्रिन है, नोर एपिनेफ्रिन है, एसिटाइलकोलिन है। ठीक है, तो एट्रोपिन जो है आपका क्या होता है, एंटीकोलिनर्जिक होता है। क्या होता है एट्रोपिन? एंटीकोलिनर्जिक होता है। तो ये किसको ब्लॉक करेगा? देखिए आपका जो एसिटाइलकोलिन होता है ना, एसिटाइलकोलिन को ब्लॉक करेगा। ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है airway obstruction during anaphylaxis can be best treated. देखिए आपका है salbutamol, adrenaline, diphenhydramine, noradrenaline. Okay, तो एनाफाइलैक्सिस के दौरान आप लोगों से पूछा है तो आपका एड्रेनालिन आ जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है action of parasympathetic system on iris musculature पर पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम का एक्शन बताना है कि कॉन्ट्रैक्ट करेगा आयरिस मस्कुलेचर को, डायलेट करेगा आयरिस मस्कुलेचर को, नो एक्शन, कोई भी एक्शन नहीं होगा, या फिर इफेक्ट्स can not be predicted. देखिए कॉन्ट्रैक्शन होता है, ठीक है, तो आपका जो है पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम क्या कराता है, कॉन्ट्रैक्शन कराएगा आयरिस मस्कुलेचर को। देखिए दिल्ली का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है ये। नहीं, stimulation of the sympathetic system, sympathetic system जो आपका स्टिमुलेट होगा तो उससे क्या होगा, ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन होगा, bronchodilation, no effect on airway can not be predicted. Sympathetic system जो होगा तो वो क्या कराएगा, ब्रोंकाई को मतलब कि ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन या ब्रोंको डायलेशन, तो क्या कराएगा, ब्रोंको डायलेशन कराएगा, है ना। ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी देखिए इसमें लिखा भी हुआ जो आपका सिंपैथेटिक सिस्टम स्टिमुलेट होगा तो उसे क्या क्या एक्शन शो होते हैं, ब्रोंकाई डायलेट, ब्रोंको डायलेशन होता है, ओके, टैकीकार्डिया, हार्ट रेट ज़्यादा हो जाता है, मिड्रियासिस, प्यूपिल डायलेट हो जाता है और सिक्रेशंस जो होते हैं वो डिक्रीज हो जाते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है सालब्यूटामोल इज आ, तो सालब्यूटामोल क्या है, मास्ट सेल सेल स्टेबलाइजर है, ब्रोंकोडायलेटर है, इम्यूनोसप्रेसेंट, एंटीटसिव। सालब्यूटामोल जो होता है हमारा बीटा टू एगोनिस्ट होता है और बीटा टू एगोनिस्ट होता है तो ये हमारा ब्रोंकोडायलेशन कोज कराता है, तो क्या होता है, ब्रोंकोडायलेटर होता है। Next which of the following is a catecholamine. Catecholamine में क्या आता है, देखिए मैंने आपको बताया था हमारे एंडोजीनस कैटिकोलामिन में तो मैंने क्या बताया था, एड्रेनलिन आता है, नोर एड्रेनलिन आता है एंड डोपामिन आता है। तो आपको ऑप्शंस में डोपामिन मिला है तो बिल्कुल राइट हो जाएगा option D. Next which of the following is beta adrenergic blocker. तो आपको पता है बीटा ब्लॉकर में आपने लोल देखना है, लास्ट में लोल होगा। रामिप्रिल, तो प्रिल वाले तो हमारे एसीई इनिबिटर्स होते हैं। वालसार्टन, सार्टन्स वाले A R B angiotensin receptor blocker, verapamil is calcium channel blocker. बचा क्या, propranolol, this is beta blocker. Okay, next question है पैरासिम्पैथोमिमेटिक ड्रग कोज। देखिए पैरासिम्पैथोमिमेटिक बोल दीजिए, पैरासिम्पैथेटिक बोल दीजिए, है ना, कोलिनोमिमेटिक बोल दीजिए, कोलिनर्जिक, ये सेम ही है एक तरीके से, है ना। तो पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम जो होता है वो क्या कराता है, ओके, तो ब्रोंकाई डायलेट होंगी, तो डायलेशन जो ब्रोंकाई का वो तो हमारा सिंपैथेटिक में हो रहा था, हमने देखा था अभी, है ना। मिड्रियासिस तो मतलब कि प्यूपिल डायलेट होगा तो मिड्रियासिस होगी क्या, मिड्रियासिस भी हमारी सिंपैथेटिक में ही हो रहा था, है ना। तो आपका ये ब्रैडीकार्डिया या कॉन्स्टिपेशन, देखिए पैरासिम्पैथोमिमेटिक जो होते हैं वो ब्रैडीकार्डिया कराते हैं, हार्ट रेट डिक्रीज करा देते हैं। ओके, तो और सिंपैथेटिक में हमने टैकीकार्डिया देखा था, तो ये पैरासिम्पैथोमिमेटिक ड्रग क्या कराएंगे, ब्रैडीकार्डिया करा देंगे। ये ऑप्शन आपका सी राइट हो जाएगा। देखिए जो पैरासिम्पैथोमिमेटिक ड्रग्स होती है ब्रैडीकार्डिया करा देती है, मियोसिस करा देती है, क्या करा देती है, मियोसिस करा देती है, इंक्रीज ग्लैंडुलर सिक्रेशंस को इंक्रीज कराएंगी, लैक्रीमेशन होगा, सैलाइवेशन होगा, गैस्ट्रिक एसिड का सिक्रेशंस होगा, स्वेटिंग होता है, ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन होता है, ठीक है, ब्रोंकाई को कॉन्स्ट्रिक्ट करा देती है को ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन करा देती है आपकी पैरासिम्पैथोमिमेटिक ड्रग्स जो होती है, ये उनके सारे एक्शंस लिखे हुए हैं, तो आपसे एग्जाम में कुछ भी पूछा जा सकता है, ठीक है। बहुत ही बार इनके ऊपर क्वेश्चन बनता है, तो आपको सिंपैथेटिक के, पैरासिम्पैथेटिक के सारे के सारे एक्शंस पता होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है pilocarpine is an alkaloid containing. Pilocarpine जो होता है कोलिनोमिमेटिक एल्कलॉइड होता है, तो इसमें कौन सा रिंग प्रेजेंट होता है ये पूछा है, ऑप्शंस देख लीजिए, तो इसमें इमिडाजोल रिंग प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट है naturally occurring sympatholytic, naturally occurring sympatholytic बताइए, strychnine, morphine, reserpine, quinine. This is reserpine, answer is option C reserpine. Next है निकोटिनिक एंटागनिस्ट, तो निकोटिनिक एंटागनिस्ट बताइए, हायोसिन है, सक्सामिथोनियम है, डाकामिथोनियम, एट्रोपिन। निकोटिनिक एंटागनिस्ट में आपका सक्सामिथोनियम आ जाएगा। ओके, तो हमारा ऑप्शन क्या हो गया, बी बिल्कुल राइट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is cholinergic blocking agent, मतलब कि कोलिनर्जिक को ब्लॉक करेगी, कोलिनर्जिक ब्लॉकिंग है मतलब कि एंटी कोलिनर्जिक एक तरीके से। कार्बाकोल दिया है, एसिटाइल कोलिन दिया, एट्रोपिन दिया, पिलोकार्पिन दिया है। देखिए कोलिनर्जिक ब्लॉकिंग पूछा है तो कि कार्बाकोल है आपका, पिलोकार्पिन, एसिटाइल कोलिन, ये तो सारे कोलिनर्जिक है, तो कोलिनर्जिक ब्लॉकिंग में तो आपका सिर्फ एसिटाइल जो एट्रोपिन ही लिखा हुआ जो एंटी कोलिनर्जिक होता है, बिल्कुल सिंपल ऑप्शन सी हो गया। जैसे which of the following can be used as an antidote for atropine. Atropine का एंटीडोट क्या होगा? एट्रोपिन तो आपका एंटीकोलिनर्जिक है, तो इसका जो एंटीडोट होगा वो कोई कोलिनर्जिक ड्रग होगी, है ना। तो देखिए प्रोपेंथिलीन दिया है, ऑक्सीफिनोनियम दिया है, हायोसिन ब्यूटाइल ब्रोमाइड दिया है, तो आपका जो एंटीकोलिनर मतलब कि एंटीकोलिनर्जिक है एट्रोपिन, तो कोलिनर्जिक ड्रग है ना, उसमें आपका फाइसोस्टिग्मिन आपको मिला है। फाइसोस्टिग्मिन जो है रिवर्सिबल एंटीकोलिनेस्ट्रेजेस में हमने पढ़ा था, तो ये आपके जो रिवर्सिबल एंटीकोलिनेस्ट्रेज मतलब कि एंटीकोलिनेस्ट्रेज है, तो ये इनको देखिए इनडायरेक्टली एक्टिंग कोलिनर्जिक ड्रग भी हम लोग कह सकते हैं ना। तो आपका जो है आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, फाइसोस्टिग्मिन। जैसे when parasympathetic stimulating drugs are used, parasympathetic system को जो स्टिमुलेट करेंगी, है ना, कह रहे हैं which of the following actions on heart is noted. मैंने आपकी आपको बताया पैरासिम्पैथोमिमेटिक ड्रग क्या कराती है हार्ट के ऊपर, क्या देखा था हमने, ब्रैडीकार्डिया देखा था, हार्ट रेट को स्लो करा रही थी, है ना, तो हार्ट के ऊपर वही है ब्रैडीकार्डिया हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। Okay, next which of the following drug is a bronchodilator. Bronchi को डायलेट करेंगे, कौन सी आपकी सिंपैथोमिमेटिक ड्रग का हमने एक्शन देखा था, ब्रोंकोडायलेशन करा रही थी, है ना, ब्रोंकाई को डायलेट करा रही थी। तो साल्बुटामोल, रेनिटिडिन, डिजॉक्सिन, इकोस्प्रिन, तो आपका साल्बुटामोल बीटा टू एगोनिस्ट होता है, ब्रोंकोडायलेटर होता है। ओके, साल्ब्यूटामोल बहुत ही इंपॉर्टेंट ड्रग है, इसके ऊपर ना बहुत से क्वेश्चन बहुत बार बने हैं। जैसे which of the following is a beta blocker. Beta blocker simple आपने लोल वाली ड्रग फाइंड आउट करनी है, एटिनोलोल, एम्लोडिपिन, बेंजाप्रिल, ये बिनाजीप्रिल है, क्लोनिडिन। तो बीटा ब्लॉकर में आपको एक ही ड्रग मिली है, एटिनोलोल ही दिया हुआ है, ऑप्शन ए राइट हो गया। जैसे स्टिमुलेशन ऑफ निकोटिनिक रिसेप्टर, अगर निकोटिनिक रिसेप्टर का स्टिमुलेशन होगा तो उससे क्या होगा, मसल्स कॉन्ट्रैक्शन और ट्विचिंग होगा, ब्रैडिकार्डिया होगा, ब्लैडर मसल का कॉन्ट्रैक्शन होगा, या इंक्रीज होगा secretion of saliva and gastric acid. अगर निकोटिनिक रिसेप्टर स्टिमुलेट होते हैं ना तो पता है उससे क्या होता है, उससे मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है और ट्विचिंग होता है। ऑप्शन हमारा ए राइट हो जाएगा। जैसे nicotinic action of acetylcholine is blocked by the drug. Acetylcholine का जो निकोटिनिक एक्शन होता है उसे कौन सी ड्रग ब्लॉक करेगी? एसिटाइलकोलिन का निकोटिनिक एक्शन पूछा है, इसको कौन सी ड्रग ब्लॉक करेगी? एट्रोपिन करेगी, कार्वेडिलोल करेगी, नियोस्टिग्मिन करेगी या डी ट्यूबोक्यूरारिन करेगी। तो इसके लिए हमारी ड्रग कौन सी है? निकोटिनिक एक्शन को ब्लॉक करना, ध्यान से पढ़ना, तो इसके लिए डी ट्यूबोक्यूरारिन आप लोगों ने याद रखना है। Okay, next, improvement of memory in Alzheimer disease is brought about by decrease drug which increase transmission in. तो देखिए इंप्रूवमेंट ऑफ मेमोरी, देखिए अल्जाइमर डिजीज के बारे में हमने पढ़ा था, है ना, अल्जाइमर डिजीज इसमें आपका डिमेंशिया जो हो जाता है ना, तो कह रहे हैं कि इसमें मेमोरी को इम्प्रूव करने के लिए अल्जाइमर डिजीज में कह रहे हैं कि ब्रोट अबाउट बाय ऐसी ड्रग्स यूज़ करेंगे जो करती है इंक्रीज ट्रांसमिशन। किसका ट्रांसमिशन इंक्रीज करेगी? Cholinergic receptors, dopaminergic receptors, GABA receptors या एड्रेनर्जिक रिसेप्टर्स। तो ये आपका कोलिनर्जिक रिसेप्टर्स जो है इनका ट्रांसमिशन इंक्रीज कराएगी, ऐसी ड्रग यूज करेंगे, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है tocolytics are drug which are used for. Tocolytics किसके लिए यूज किए जाते हैं? यूटेरिन स्टिमुलेंट होते हैं, ब्रोंकोडायलेटर होते हैं, ब्रोंकोकॉन्स्ट्रिक्टर होते हैं, यूटेरिन रिलैक्सेंट। देखिए टोकोलिटिक्स जो होते हैं ये आपके क्या होते हैं? यूटेरिन रिलैक्सेंट्स होते हैं। ओके, तो आपका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, यूटेरिन रिलैक्सेंट्स आर टोकोलिटिक्स। जैसे प्रालिडोक्साइम इज यूज्ड इन, तो प्रालिडोक्साइम मैंने आपको बताया था ये आपका जो है ऑर्गेनोफॉस्फेट्स की पॉइजनिंग में यूज किया जाता है ना, तो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा सिंपल ऑर्गेनोफॉस्फेट की पॉइजनिंग में। नेक्स्ट है neurotransmitter which is sympathetic, sympathetic neurotransmitter बताना है कौन सा है। एसिटाइलकोलिन, नोर एड्रेनालिन है, ग्लूटामिन है, ग्लाइसिन है, तो ये आपका हो जाएगा नोर एड्रेनालिन हो जाएगा ऑप्शन बी।
नेक्स्ट है एग्जाम्पल ऑफ कोलिनोमिमेटिक अल्कलॉइड में मैंने आपको क्या बताया था, याद कीजिए, पिलोकार्पिन दिया है, मिथाकोलिन, नियोस्टिग्मिन, कार्बाकोल। तो पिलोकार्पिन इस कोलिनोमिमेटिक एल्कलॉइड होता है। ओके, तो आपका नियोस्टिग्मिन तो एंटीकोलिनेस्ट्रेजिस में आ जाएगा, है ना। मिथाकोलिन और कार्बाकोल जो है ये हमारे कोलिनर्जिक एगोनिस्ट होते हैं और कोलाइन एस्टर्स में आते हैं। ये कोलिनर्जिक एगोनिस्ट आप लोग देखोगे ना, उसमें कोलाइन एस्टर्स और अल्कलॉइड्स आते हैं। कोलाइन एस्टर्स में एसिटाइलकोलिन, मिथाकोलिन, कार्बाकोल, बिथेनकोल आता है। अल्कलॉइड्स में आपका जैसे पिलोकार्पिन जो ऑप्शन में मिला है आपको मस्करिन, एरिकोलिन आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट है beta blocker with membrane stabilising activity. तो बीटा ब्लॉकर का मैंने आपको सारा क्लासिफिकेशन दिखा दिया था, है ना, पढ़ा दिया था। तो उसमें आपके कौन से बीटा ब्लॉकर थे, विद मेम्ब्रेन स्टेबलाइजिंग प्रॉपर्टी भी रखते हैं, जो प्रोप्रानोलोल है, टिमोलोल, एटिनोलोल, एस्मोलोल। तो हमारा ये प्रोप्रानोलोल हो जाएगा विद मेम्ब्रेन स्टेबलाइजिंग एक्टिविटी, है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है नाफाजोलिन इज यूज्ड इन। तो नाफाजोलिन जो है नेजल डिकंजेसेंट होता है, तो किसके लिए यूज करेंगे, नेजल कंजेशन के लिए यूज करेंगे। जैसे which of the following should be given in glaucoma में क्या देंगे, atropine, pilocarpine, timolol, physostigmine. Should not, not ध्यान से पढ़ना है, नहीं देंगे ग्लूकोमा में। पिलोकार्पिन देते हैं, टिमोलोल तो आपको बीटा ब्लॉकर पढ़ा ही है जो ग्लूकोमा में यूज होता है, फाइसोस्टिग्मिन भी देते हैं, एट्रोपिन नहीं देंगे। ओके, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है drug act as cardio selective beta blocker, मतलब कि सेलेक्टिव बीटा वन ब्लॉकर की बात हो रही है, है ना। तो कौन सी पढ़ी थी बताइए, लैबिटालोल तो non selective beta blocker blocker के साथ साथ में अल्फा ब्लॉकिंग प्रॉपर्टी भी रखता है। प्रोप्रानोलोल भी आपका नॉन सेलेक्टिव में आता है। बचा क्या, atenolol, that is selective beta one blocker, और आप कह दीजिए cardio selective beta blocker. Next question है, तो इसमें नाम भी लिखे हुए बीटा वन सेलेक्टिव ब्लॉकर्स के, मिटोप्रोलोल है, एटिनोलोल है, acebutolol, bisoprolol, esmolol, betaxolol, celiprolol, nebivolol. Okay, next question है acetylcholine is hydrolysed by the enzyme. ऐसा कौन सा एंजाइम है जो एसिटाइल कोलिन जो है इसकी हाइड्रोलिसिस कराता है, that is acetylcholinesterase. Acetylcholinesterase enzyme जो है एसिटाइल कोलिन की हाइड्रोलिसिस करा देता है, इसीलिए हम क्या करते हैं इसके इनहिबिटर्स देते हैं, एसिटाइल कोलिनेस्ट्रेज इनहिबिटर जो हमारे एंटीकोलिनेस्ट्रेजेस जो आप लोग पढ़ते हैं, फाइसोस्टिग्मिन, नियोस्टिग्मिन है ना, ये सब आपके क्या करते हैं इस एंजाइम को इनहिबिट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है indicate the reversible cholinesterase inhibitor. पूछ लेना हमसे, अभी मैंने आपको बताया कोलिनेस्ट्रेज एंजाइम को इनहिबिट कराते हैं, है ना, तो रिवर्सिबल होती है ड्रग और इरिवर्सिबल होती है। तो रिवर्सिबल कोलिनेस्ट्रेज इनहिबिटर में आइसोफ्लोरोफेट है, कार्बाकोल है, फाइसोस्टिग्मिन, पैराथियोन। तो आपका फाइसोस्टिग्मिन जो है रिवर्सिबल कोलिनेस्ट्रेज इनहिबिटर में आ जाएगा। Okay, next, which of the following direct acting cholinomimetic has the shortest duration of action. Directly acting cholinomimetic की पूछी है और सबसे कम छोटा शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन। देखिए एसिटाइल कोलिन, मिथाकोलिन, कार्बेकोल, बिथेनकोल, है ना, तो आपका एसिटाइल कोलिन जो है इसकी शॉर्टेस्ट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है atropine is frequently used prior to administration of inhalant anaesthetic to reduce. देखिए एट्रोपिन को जो एनेस्थेटिक को एडमिनिस्टर करने से पहले एट्रोपिन क्यों देते हैं? देखिए एट्रोपिन आपका क्या होता है, एंटीकोलिनर्जिक होता है, तो इसको क्या क्यों देंगे, किसको रिड्यूस कराने के लिए? Muscle tone, secretions, nausea and vomiting, appetite, तो सिक्रेशंस को रिड्यूस कराने के लिए दिया जाता है। Next which is effective in the treatment of mushroom poisoning. Mushroom poisoning में क्या दोगे? प्रालिडोक्साइम दोगे, पिलोकार्पिन दोगे, नियोस्टिग्मिन दोगे या एट्रोपिन दोगे? तो मशरूम पॉइजनिंग होता है तो क्या दिया जाता है? एट्रोपिन दिया जाता है। ओके, नेक्स्ट है which of the following drug cause bronchodilator without significant cardiac stimulation. ठीक है, ब्रोंकाई को डायलेट कराएगी, ठीक है, विदाउट सिग्निफिकेंट कार्डियक स्टिमुलेशन, मतलब कि हार्ट कार्डियक मतलब कि हार्ट पर इसका कोई भी इफेक्ट नहीं है, क्या करती है? ब्रोंकाई को डायलेट करा रही है। तो आइसोप्रिनालिन है, टर्ब्यूटालिन, जाइलोमेटाजोलिन, मिथोक्सामिन, तो आपका टर्ब्यूटालिन हो जाएगा, है ना, तो आपका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है indicate the sympathomimetic agent which is combined with local anaesthetic. ऐसा कौन सा सिंपैथोमिमेटिक एजेंट है जिसको लोकल एनेस्थेटिक के साथ में कंबाइन करते हैं? क्यों कंबाइन करते हैं? To prolong the duration of infiltration nerve block. तो ये आपकी होती है एड्रेनलिन ड्रग, एड्रेनलिन पढ़ते हो ना आप लोग, एड्रेनलिन को कंबाइन करते हैं लोकल एनेस्थेटिक के साथ में। ऑप्शंस में एपिनेफ्रिन, जाइलोमेटाजोलिन, आइसोप्रोटेरिनोल, डोपामिन, डोब्यूटामिन। तो एड्रेनलिन तो दे ही नहीं रखा, दे रखा है, कैसे नहीं दे रखा? जो एपिनेफ्रिन है इसी को तो क्या कहते हैं? एड्रेनलिन कहते हैं। ओके, ध्यान रखना है, एड्रेनलिन और एपिनेफ्रिन दोनों एक ही बात है। ओके, नेक्स्ट है indicate the agent of choice in the emergency therapy of anaphylactic shock. देखिए एनाफाइलैक्टिक शॉक के लिए ड्रग ऑफ चॉइस भी हमारा एड्रेनलिन ही होता है, जो एपिनेफ्रिन दिया हुआ है। Okay, next question indicate the adrenoceptor antagonist drug which is rauwolfia alkaloid है। रिजर्पिन की बात हो रही है, पता रिजर्पिन बहुत ही इंपॉर्टेंट ड्रग है, मैं आपको बता रही हूँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये एड्रेनोसेप्टर एंटागनिस्ट होता है ये। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है pick out the drug and alpha and beta adrenoceptor blocker. Alpha को भी ब्लॉक करेगा, बीटा को भी ब्लॉक करेगा, कौन सा ड्रग है? लेबिटालोल के बारे में आपने क्या पढ़ा था? नॉन सेलेक्टिव, क्या होता है ये? नॉन सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर होता है। बीटा ब्लॉकर तो है ही, साथ में क्या करता है? अल्फा ब्लॉकिंग प्रॉपर्टी भी रखता है। तो अल्फा प्लस बीटा दोनों को ब्लॉक कर रहा है अपना लेबिटालोल, ऑप्शन तो ए ही हो गया।
बाकी विरापामिल की तो बात ही मत कीजिए, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर होता है। निफेडिपिन भी कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है। मिटोप्रोलोल आपका लोल वाला ये तो बीटा ब्लॉकर है, लेकिन अल्फा ब्लॉकिंग प्रॉपर्टी नहीं है, तो आंसर ऑप्शन ए हो गया लैबिटालोल। नेक्स्ट है which of the following drug is used in Alzheimer disease. Alzheimer disease में कौन सी ड्रग यूज करोगे? Dihydro ergotamine, rivastigmine, ergotamine, ergometrine, rivastigmine, donepezil, galantamine, tacrine, ये चार ड्रग्स आती है। ये होती है सेरिब्रो सेलेक्टिव एंटीकोलिनेस्ट्रेजिस होते हैं जो अल्जाइमर डिजीज में यूज किए जाते हैं। कौन कौन सी ड्रग है ये सेरिब्रो सेलेक्टिव एंटीकोलिनेस्ट्रेज में? टैक्रिन आएगा, rivastigmine, donepezil, galantamine. Okay, next है treatment approach of myasthenia gravis include the use of myasthenia gravis में किसको यूज करेंगे? देखिए एंटी डिप्रेसेंट ड्रग तो नहीं देंगे, इम्यूनोस्टिमुलेंट देंगे, सिंपैथोलिटिक्स या एंटीकोलिनेस्ट्रेज। तो क्या देंगे इसमें? एंटीकोलिनेस्ट्रेज देंगे ना मायस्थीनिया ग्रेविस की ट्रीटमेंट में। नेक्स्ट है selective beta two receptor blocker बताना, selective beta two receptor blocker. Salbutamol तो बीटा टू एगोनिस्ट होता है, ब्यूटो ब्यूटोक्सामिन दिया है, एटिनोलोल तो आपका क्या है सेलेक्टिव, जो ये कार्डियो सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर में सेलेक्टिव बीटा वन ब्लॉकर में आता है, डोब्यूटामिन दिया है। तो आपका जो है आंसर क्या हो गया? Option B butoxamine is selective beta two receptor blocker. Next salbutamol do all the side effect except. देखिए साल्ब्यूटामोल पाल्पिटेशन कराएगा, रेस्टलेसनेस कराएगा, मसल ट्रेमर्स कराएगा, नर्वसनेस कराएगा, except hypotension. Option A right हो गया। नेक्स्ट कार्डियक मस्करनिक रिसेप्टर्स। देखिए मैंने आपको M one, M two, M three के बारे में बताया था, तो कार्डियक मतलब कि हार्ट में कौन से प्रेजेंट है, तो मस्करनिक के तो एम टू होते हैं हार्ट में, और जो आपके एड्रीनर्जिक रिसेप्टर्स होते हैं अल्फा बीटा रिसेप्टर्स आप लोग पढ़ते हो, तो बीटा के जो होते हैं बीटा वन होते हैं हार्ट में, याद रखना है बीटा वन होते हैं, और मस्करेनिक में एम टू प्रेजेंट होते हैं हार्ट में। तो कार्डियक मस्करेनिक रिसेप्टर्स हमारे एम टू याद रखेंगे, ऑप्शन बी। नेक्स्ट यही लिखा हुआ है इसमें एम वन रिसेप्टर तो आपके गैस्ट्रिक, ये गैंग्लिया और गैस्ट्रिक ग्लैंड में है, एम टू हार्ट में, एम थ्री आपके स्मूथ मसल्स में प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट है in which drug is a pharmacological activity associated with specific optical isomer. तो कौन सी ड्रग है ये? Adrenaline, aspirin, phenobarbitone, acetylcholine. This is adrenaline. Next which of the following is physiological antagonist में कौन सी ड्रग आएगी? देख लीजिए ऑप्शंस, तो ये एड्रेनलिन ही फिजियोलॉजिकल एंटागनिस्ट होता है। Pirenzepine is an antagonist of, pirenzepine किसका एंटागनिस्ट होता है? M one, M two, N one, N two receptor, तो एम वन रिसेप्टर का एंटागनिस्ट होता है पायरेंजिपिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है वेंटोलिन ब्रांड नेम बताइए कौन सी ड्रग का है? साल्ब्यूटामोल का ब्रांड नेम होता है वेंटोलिन।
नेक्स्ट है indicate the location of M two cholinoreceptor. तो जो आपके अभी हमने देखे मस्करनिक रिसेप्टर्स के एम टू कहाँ थे, हमारे हार्ट में प्रेजेंट थे ना, तो सिंपल है ऑप्शन ए हो जाएगा, एम टू रिसेप्टर्स होते हैं ये हार्ट में प्रेजेंट होते हैं। Which of the following sympathomimetic is use in therapy of bronchial asthma में कौन से सिम्पैथोमिमेटिक जो होते हैं ब्रोंकियल अस्थमा की थेरेपी के लिए हमारे कौन से सिम्पैथोमिमेटिक यूज किए जाएंगे, फॉर्मोटिरोल, नोरएपिनेफ्रिन, डोब्यूटामिन, मिथोक्सामिन। तो ये हमारा होता है फॉर्मोटिरोल यूज किया जाएगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है beta receptor blocking drug are used in the treatment of all of the following disease except. तो बीटा ब्लॉकर किस किस के लिए यूज करेंगे, एक को छोड़ के hypertension, ischaemic heart disease, cardiac arrhythmia में यूज किए जाएंगे, ग्लूकोमा में भी आते हैं बीटा ब्लॉकर, हाइपरथायरॉयडिज्म में भी आते हैं, फियोक्रोमोसाइटोमा में यूज नहीं किए जाते। ओके, नेक्स्ट है which of the following drug is catecholamine depleter. Catecholamine depleter कौन सा ड्रग है, कैप्टोप्रिल, इनालाप्रिल, रिजर्पिन, प्रोप्रानोलोल। तो कैटेकोलामिन डिप्लेटर में हमारा रिजर्पिन आता है। ओके, तो इसमें हो गए अभी जो है एक क्वेश्चन जिसका आंसर आप लोग देंगे, ठीक है। इसमें इतने ही क्वेश्चंस है, तो नेक्स्ट वीडियो में ना हम अपना जो ये ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम है इसको कंप्लीट कर देंगे। ओके, नेक्स्ट वीडियो में इसके रिमेनिंग सारे क्वेश्चंस कंप्लीट कर लेंगे। ओके, आ, फिर आ, फर्दर आगे, आगे जो है नेक्स्ट टॉपिक लेके आएंगे। देखिए अभी इसका आंसर आप लोग, आप लोगों ने देना। आप लोगों के लिए क्या क्वेश्चन है, which class of drug is commonly used as the first line treatment for glaucoma to reduce intraocular pressure. ठीक है, एसएसबी में रिसेंटली पूछा हुआ क्वेश्चन है। ठीक है, तो फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट बताना है ग्लूकोमा में जो देंगे first line treatment, carbonic anhydrase inhibitor देंगे, अल्फा एगोनिस्ट देंगे, बीटा ब्लॉकर है, प्रोस्टाग्लैंडिन एनालॉग देंगे। इसका आंसर आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.